मित्रों, ये है बेड़ कला गांव में रायचंद जी बर्फा
हेलो ज़ोर जबान फटाफट
के यहाँ जो जैविक गतिविधियां हो रही है। मैं भी काफ़ी दिनों से प्रभावित हूँ। देखिए, मित्र वेस्ट डिकम्पोजर के साथ बना पांच पत्ती काढ़ा हिला रहा है। यहाँ गोमूत्र इकट्ठा है। गाय और भैंस बांधने की जगह इधर है। पूरा एकदम व्यवस्थित तरीके से काम कर रहे हैं। ये अपने यहाँ माइक्रो न्यूट्रिएंट बनाए हैं, सूक्ष्म पोषक तत्व बनाए हैं, पांच पत्ती काढ़ा बनाया है वेस्ट डिकम्पोजर के साथ। मित्रों, अब देखिए वो प्रत्यक्ष घड़ी जिनका आप सभी को इंतजार है कि आपने इतनी सारी यूनिट लगा तो दी, लेकिन अब इसका परिणाम क्या रहा। तो मित्रों देखिए इनके खेत का परिणाम, इनके फूल गोभी का परिणाम मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। तो देखिए मित्रों, आप रायचंद जी बर्फा आप बता रहे हैं ये गोभी के फूल पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक है। पत्तों की साइज देखिए, तकरीबन चौड़ाई है पंद्रह इंच से ज़्यादा और लंबाई अठारह से बीस इंच तक पहुंच चुकी है। ये बिना रसायन के फूलों की, फलों की खेती है, सब्जियों की खेती है। ये आप फल देखिए, जो गोभी का फूल बना है, एकदम सॉफ्ट कलर, एकदम नेचुरल, कोई तरह का इसके ऊपर वायरल कलर इफेक्टिव नहीं दिख रहा है। आप बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं। ये आपके खेत में गोभी का प्लांट है।
अब काम कौन
घर में ये जो भी सब्जी बनाते हैं बाजार से कुछ भी नहीं लाते हैं। मिर्ची भी यहाँ है, गोभी यहाँ है, गाजर मूली यहाँ है, अन्य पत्तीदार सब्जियां यहाँ हैं, कंद वाली सब्जियां यहाँ हैं। तो आप ये देखिए, बहुत ही बढ़िया उत्पादन आप ले रहे हैं। और इनके घर के पास कुछ गोभी के नए पौधे,
अभी तोरू है इस टाइम।
ये तुरई अभी भी लगी हुई है, ये लौकी है। लौकी में इस कदर इस समय सारे पत्ते पड़कर ख़त्म हो जाते हैं, लौकी ख़त्म हो जाती है, लेकिन यहाँ तो फ्रूट भी लगा हुआ है, यहाँ तो लौकी का फल भी लगा हुआ है। और ऐसा फल, ये नेचुरल कलर है, क्योंकि किचन गार्डनिंग के तहत हम भी मटके विधि से लौकियाँ लगाते हैं, लेकिन वो इस समय ख़त्म हो जाती है अक्सर।
जब से ये वेस्ट डिकम्पोजर आपके पास पहुँचा है तो आपने इसकी काया ही बदल दी।
लागोड़ी मोकली
देखिए, ये इनके खेत में, इनके फार्म के पास, घर के पास जो गोभी लगी है, पत्तों की साइज़, पत्तों का कलर बहुत बढ़िया है। और अभी छोटी अवस्था के गोभी और कुछ बैंगन के पौधे हैं, मैं आपको वो भी दिखाना चाह रहा हूँ। ये है गोभी की नई पौध जो घर के दूसरी साइड में लगी हुई है। ये बैंगन के पौधे हैं। बैंगन के पौधों का पत्तों का कलर, पत्तों में मुलायमपन, पत्तों के नीचे फूल भी लगे हुए हैं। अभी छोटी अवस्था में है बैंगन के पौधे।
लगे हुए भी है नहीं भाई।
देसी बैंगन है, गोल वाले भी हैं, लंबे वाले भी हैं।
इनके ऊपर पानी डालते हैं केवल।
हाँ, इसके ऊपर कीट नियंत्रण के लिए आप राख का इस्तेमाल करते हैं, लंबे वाले बैंगन हैं। और ये पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक है। इसमें जब से ये देखिए, ये इनके चार दीवारी है, घर के आँगन की चार दीवारी है। ये चार दीवारी के साथ ये आपका पुश्तैनी मकान है। ये इस साइड में आपने मात्र वेस्ट डिकम्पोजर के घोल के साथ खेती चालू की है। ये आपके ने, नेचुरल सब्जियाँ हैं। इधर मिर्ची है। ये अपने इष्ट देवता का देवस्थान। मैं धन्यवाद देता हूँ आप दोनों भाइयों को, रायचंद जी को, कि आप इतनी अथक प्रयास से अपने आप को एक मिसाल के तौर पर पेश कर रहे हैं। तो फिर से आप दो शब्द युवा और किसानों के लिए कहिए।
मैं तो ये कह रहा हूँ कि भाई आप आलसी मत बनो, खुद काम करो और करने से आपको बहुत फ़ायदा होगा। आलस करते हैं, बैठे रहते हैं, चाय पीते, बीड़ी पीते, सिगरेट पीते, अपना समय बर्बाद करते हैं। उस समय में तो ये काम हो जाता है और पैसे बचते हैं पूरे पूरे।
जी रायचंद जी, आपने युवाओं को, देश के कर्णधार किसानों को, जिनका पूरे देश का भार किसानों के कंधों पर है अनाज उत्पादन करने के लिए, तो आपने चंद कम शब्दों में किसानों को, युवा मित्रों को एक ऐसा संदेश दिया है, आप समय का सदुपयोग करें। समय किसी के खुद की जागीर नहीं है को बचा कर रख ले। एक मिनट में भी समय निकलता है, एक घंटे में भी समय निकलता है, एक दिन में भी समय निकलता है। जो समय निकल गया वो हाथ से, वो वापस नहीं आता। तो आप वेस्ट डिकम्पोजर से खेती कर रहे हैं, आप बहुत तरक्की ला चुके हैं इस गाँव में, इस ज़िले में। और ये मैं आपको फिर से एक बात फिर से दोहराना चाहता हूँ, बेड़ गांव एक ऐसा गांव है जहां पूरा गांव तकरीबन 80 परसेंट ड्रिप सिस्टम से है
अस्सी परसेंट ड्रिप से,
और 80 परसेंट ड्रिप सिस्टम से है और 80 परसेंट रसायन मुक्त है।
अस्सी परसेंट रसायन।
बहुत अच्छा आपके अनुभव मिलकर हमें भी बहुत खुशी हुई। बहुत बहुत धन्यवाद रायचंद राम जी।